इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग कर और आपको कोई side effect होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी। Telmise Tablet दवाओं का एक मिश्रन है जिसका इस्तेमाल hypertension यानि की high blood pressure का इलाज करने के लिए तब किया जाता है जब किसी एक दवा से बहतर महसूस न हो रहा हो। यह उच्छ blood pressure को कम करने में मदद करता है, इस प्रकार भविश्य में hot attack और stroke की संभावनाओं को कम करता है। Telmise Tablet को भोजन के साथ लेना चाहिए। दोगज आपकी condition और दवा के प्रती आपके response पर निर्भर करेगी। हर दिन इसे एक ही समय पर खाने की कोशिश करें। जब तक आपका डॉक्टर आपको मना नहीं करता तब तक इस दवा को लेते रहना आवश्यक है। इसमें diuretic यानि की water pill होता है और इसके कारण आपको अधिक बार पेशाब जाना पड़ता है। इसलिए सोने की 4 घंट पहले इस दवा को लेने से बचना बहतर रहता है। अगर आप बहतर महसूस करने लगे हैं, तब भी अधिक लाप के लिए नियमित रूप से इस दवा का इस्तिमाल करें। आमतोर पर हाई बलड प्रेश में लक्षन नहीं होते हैं, और अगर आप इसे लेना बंद कर देते हैं, तो आपका होट अटेक या स्ट्रोक का जोखिम बढ़ सकता है। इस दवा के सबसे आम साइड एफेक्ट में एडियों में सूजन, सिर्दर्द, चक्कर आना, ठकान और स्वाद में बदलाव शामिल हैं। अगर इन में से कोई भी आपको परेशान करता है या अधिक बिगर जाता है या नहीं जाता है तो डॉक्टर से परामर्श करें। मान स्पेशियों में कमजोरी, सूखे मुह और अत्यधिक प्यास को दूर करने के लिए दवा लेते समय बहुत सारे तरल पदार्थ पिएं। इसे लेने से पहले अगर आपको लिवर या किड्नी में कोई समस्या है तो डॉक्टर को बताएं। गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को यह दवा लेने से पहले डॉक्टर से भी सलाह लेनी चाहिए। अपने द्वारा ली जाने वाली सभी दवाओं के बारे में अपने डॉक्टर को भी बताएं विशेश रूप से जिनका इस्तेमाल high blood pressure या हिरदय के इलाज के लिए किया जाता है। आपको अपना blood pressure, kidney function, electrolyte का स्तर और blood sugar स्तर को नियमित रूप से चेक करना चाहिए ताकि यह सुनिश्चित हो सके कि यह दवा ठीक से काम कर रही है। विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें। और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके, notification bell icon पर क्लिक करें। और all notification को क्लिक करें। धन्यवाद।